Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक पैटर्न जो कि बहुत ही आसान है और बहुत ही ये सुंदर भी लग रहा है। बिगनर्स के लिए तो बहुत आराम से ये बना सकते हैं। अगर बिगनर्स जैन स्वेटर, बच्चों की स्वेटर या शॉल वगैरह बनाना चाहते हैं, लेडीज़ स्वेटर में भी आप इस पैटर्न को दे सकते हैं, ठीक है। बहुत ही आसान पैटर्न है। थोड़ा सा इसकी डिटेल में बता देती हूँ। चार रो में ये पैटर्न आएगा, तीन रो हम एक जैसी बनाएँगे और चौथी जो उल्टी रो आएगी वो एकदम सिंपल आएगी पर्ल में, ठीक है। तो इसका पैटर्न बैठाने का तरीका देख लीजिए आप। शुरू में हम तीन सीधे करेंगे, उसके बाद पांच उल्टे करेंगे। तीन सीधे पांच उल्टे, आठ आठ के मल्टीपल में आपको फंदे ले लेने हैं, लास्ट में एक्स्ट्रा कर लेने हैं तीन फंदे जो हमारे तीन सीधे इस तरफ आएंगे, ठीक है। तो आप फंदे ले लीजिए, आपको अगर बॉर्डर बनाना है तो बॉर्डर बना लीजिए और पहली रो सीधी साइड से शुरू करेंगे। तो बॉर्डर के बाद आप ये मत सोचिएगा कि ये पैटर्न बन गया है उसके ऊपर पैटर्न बैठा रहे हैं तो अलग तरीके का होगा। तरीका एक ही है, आप बॉर्डर कर लीजिए, आपको जितना भी बॉर्डर करना है उतना बॉर्डर बनाने के बाद उल्टी रो में अगर आपको फंदे वगैरह बनाने तो वो भी बढ़ा लीजिए और सीधी रो से हम ये पैटर्न को शुरू करेंगे। तो पैटर्न कैसे शुरू करेंगे देखिए, पहला फंदा हम ऐसे ही ले लेंगे बिना बनाए, दूसरा और तीसरा, तीन फंदे हमारे सीधे हो गए, ठीक है। तीन फंदे सीधे, धागा आगे, एक दो तीन चार और ये पाँच, पांच फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा आगे, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे उल्टे और फिर तीन फंदे सीधे। तो तीन फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे, इस तरह का ये पैटर्न रिपीट होता हुआ आएगा, ठीक है। आप नीचे का पैटर्न मत देखिएगा, ये आपकी फर्स्ट रो है, आपने फर्स्ट रो में यही बनाना है। शुरू के तीन फंदे सीधे, फिर पांच फंदे उल्टे, फिर तीन फंदे सीधे, फिर पांच फंदे उल्टे। इसी तरह से आपको पैटर्न बैठाते हुए जाना है। और ये देखिए पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद हमको लास्ट में भी, जैसे हमने शुरू में तीन फंदे सीधे किए थे ना, लास्ट फन लास्ट में भी हमको तीन फंदे सीधे ही करने हैं, ठीक है। ये तो हो गई हमारी फर्स्ट रो। अब फर्स्ट रो कंप्लीट करने के बाद फ्रंट वाली, अब बैक रो में आ गए हम सेकंड रो में। यहाँ जो हमने फ्रंट साइड हमने जो सीधे फंदे बनाए थे तीन, वो बनेंगे हमारे बैक साइड में उल्टे, ठीक है। एक दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे बना दिए हमने, धागा पीछे करेंगे और जो फंदे हमने पांच फंदे जो फ्रंट साइड में उल्टे बनाए थे उनको बैक साइड में सीधे बना लेंगे, ठीक है। एक दो, तीन, चार और ये पाँच। आ रहा आपके समझ में? तो जो तीन सीधे थे उनको उल्टे बना लेंगे तो बैक साइड में एकदम रॉन्ग आ जाएगा, एकदम अपोजिट आ जाएगा। जो हम फ्रंट साइड में तीन सीधे पाँच उल्टे कर रहे थे, बैक साइड में हमारे तीन उल्टे पाँच सीधे आ जाएँगे, ठीक है? कहने का मतलब है जो फंदा जैसा है उसको वैसा ही बना लेना है, जो उल्टा है उसको उल्टा बना लेना है, जो सीधा है उसको सीधा बना लेना है। तो बैक साइड में हमारे पाँच फंदे सीधे आ जाएँगे और फ्रंट साइड में हमारे पाँच फंदे, वही पाँच फंदे उनको उल्टा कर लेंगे, ठीक है? तीन फंदे सीधे थे तो यहाँ पे बैक साइड में हमारे ये सीधे फंदे उल्टे आ गए हैं और बैक साइड में इन फंदों को सीधा करेंगे पाँच जो फ्रंट साइड में उल्टे हैं। और लास्ट में हमारे तीन फंदे सीधे थे ना, उनको हम बैक साइड से उल्टे बना लेंगे। तो सेकंड रो भी कंप्लीट हो गई है। अब आ गए हम थर्ड रो में। थर्ड रो में भी हमारा वही पैटर्न आएगा। तीन फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, पाँच फंदे उल्टे, ठीक है? धागा पीछे करेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा आगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, पाँच फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, पाँच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। लास्ट के हमारे तीन फंदे सीधे। तो ये हमारी थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई है, ठीक है? थर्ड रो हमने कंप्लीट कर ली है। तो तीन रो का जो पैटर्न है वो कंप्लीट हो गया है। अब चौथी रो उल्टी आएगी, हमारा ये पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। उल्टी रो, अब हम क्या करेंगे, उल्टी साइड ये वाली रो जब हमारा तीन तीन एक पैटर्न में हमारे तीन रो कंप्लीट हो जाएँगे, चौथी रो जो उल्टी आएगी ना उसको पूरी उल्टी बनानी है, मतलब पर्ल में बना लेना है पूरी रो को इस तरह से, ठीक है? आ रहा आपके समझ में? कहीं पे भी कंफ्यूजन होती तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बाकी ये बहुत ही आसान पैटर्न है, बिगनर्स के लिए तो बहुत ही आसान पैटर्न है। और जैन स्वेटर में खासकर अगर आपका बॉय है, बेबी बॉय है, अगर आपके पास बेटा है तो बेटे के आप जैकेट बना रहे हो, कोटी बना रहे हो, स्वेटर बना रहे हो, उसमें भी ये पैटर्न दे सकते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं, बहुत ज़्यादा आपको पैटर्न बनाना नहीं आता, डिज़ाइन बनाना नहीं आता, तो इस डिज़ाइन को आप आराम से बना सकते हैं।
तो यहाँ पे चौथी रो कंप्लीट हो गई है और हमारा ये पैटर्न, एक पैटर्न कंप्लीट हो गया ये वाला, ठीक है। देखिए ये वाला पैटर्न कंप्लीट हो गया है। उल्टी रो हमने पूरी उल्टी बना ली। अब फिर से हम चार रो कंप्लीट करके पांचवी रो में आ गए हैं। अब पांचवी रो में जो हमने ये सीधे बनाए थे शुरू के, ये हमारे चार उल्टे आएँगे, ठीक है। इस धागे को ऐसे ले लेंगे, पहले पहला फंदा ऐसे ही ले लेंगे, दूसरा फंदा उल्टा, तीसरा फंदा उल्टा, और ये जो पांच फंदे उल्टे थे इसमें पहला फंदा उल्टा ही बनाएंगे। धागा पीछे करेंगे, पांच फंदों में पहला और इसका पांचवा लास्ट उल्टा बनेगा, बाकी ये बीच के तीन फंदे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बनेंगे। धागा आगे करेंगे, ये पहला फंदा जो उल्टा था वो उल्टा ही बनेगा और बीच में जो सीधे फंदे थे तीन वो भी उल्टे बनेंगे और इस तरफ जो पांच उल्टे थे उसका पहला फंदा भी उल्टा बनेगा। तो हो गए ना ये चार उल्टे तीन सीधे। अब उसके बाद अब हम पांच उल्टे बनाएंगे। पांच उल्टे, ये पांच उल्टे हैं जो इनके जो बीच के तीन फंदे हैं उनको तीन सीधे, फिर ये जो तीन फंदे हैं उसके बगल वाला और इधर फर्स्ट वाला ये उल्टे बनेंगे, फिर तीन सीधे पांच उल्टे, तीन सीधे पांच उल्टे। इसी तरह से ये पैटर्न हमारा कंप्लीट होगा। तो देखिए ये पैटर्न हमने इतना बना लिया एज ए सैम्पल। बहुत ही सुंदर ये पैटर्न लग रहा है और बहुत ही सिंपल है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, पैटर्न बताने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको किसी के साथ इसको शेयर करना है तो शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। पहली बार चैनल में आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा बेल आइकन के साथ। बहुत सारे प्रोजेक्ट मैं लेके आती हूँ, आप मेरे चैनल पे देखेंगे बच्चों के स्वेटर, बड़ों के जेंट्स स्वेटर, लेडीज़ कार्डिगन, आपको पूरी फुल डिटेल उसमें मिल जाएगी। और उसी तरह का कार्डिगन और उसी तरह के स्वेटर में आप इस तरह का पैटर्न भी दे सकते हैं, तो साथ में आपको पैटर्न की भी वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे आपको नई वीडियो और नए पैटर्न के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।